साथियों, मैं अपने आपको भहुत उपयुकत यहां नहीं है, अनुभो कर रहा हूँ, क्योंकि संगीत जैसे गहन विशय का जानकारत मैं बिल्कुल नहीं हूँ लेकिन सांस्कृतिक बहुत से मैं यह महसूस करता हूँ, कि संगीत एक साधना भी है और भावना भी है जो अव्यक्त को व्यक्त कर दें, वो शब्द है, जो व्यक्त में उर्जा का, चेतना का संचार कर दें, वो नाध है और जो चेतन में भाव और भावना भर दें, उसे सुरुष्ट्री और संवेदना की परकाश्ट तक पहुचा दें, वो संगीत है आप निश्पुरू बैठे हो, लेकिन संगीत का एक स्वार, आपके आँखों से आँसु की धारा बहा देता है ये सामर्थ होता है, लेकिन संगीत का स्वार, आपको वैराग्य का बोध करा सकता है संगीत से आपमें विर्रस भरता है संगीत मात्रुत्वों और मम्ता की अनुभूती करवा सकता है संगीत आपको राष्ट भक्ती और कर्तव्य बोध के सीखर पर पहुँचा सकता है हम सब सोभाईव्य साली हैं कि हमने संगीत की इस सामर्थ को इस शक्ति को लता दीजी के रूप में साक्षा देखा है हमें अपनी आखों से उनके दर्शन करने का सौभागी मिला है और मंगेश का परिवार पीड़ी दर पीड़ी इस यग्य में अपनी आहुती देता रहा है और मेरे के लिए तो यह अनुभव और भी कहीं बढ़कर रहा है अभी कुछ सुर्खियां हरीज जी ने बता दी लिकिन मैं सोच रहा था कि दीदी से मेरा नाता कब से कितना पुराना है तो दूर जाते जाते याद आ रहा था कि शाहिद चार साड़े चार दसक हुए होंगे सुधिर फड़केजी ने मुझे परिच्चे करवाया था और तब से लेकर के आग तक इस परिवार के साथ अपार्स ने अंगिनत कटना है मेरे जीवन का हिस्सा बन गई मेरे लिए लता दिदी सूर सामरागे के साथ साथ और जिसको कहते हुए मैं जे गर्वन भोता है वो मेरी बड़ी बहन थी पीडियों को प्रेम और भावना का उपहार देने वाली लता दिदी उन जोन से मैं हमेशा उनकी तरफ से एक बड़ी बहन जैसा अपार प्रेम मिला है मैं समझता हूँ इस से बड़ा जीवन का सोभाग्य क्या हो सकता है शायद भौत दसकों के बाद ये पहला राखी का तिवार जब आएगा दिदी नहीं होगी सामान्य तोर पर किसी सम्मान समहरों में जाने का और जब अभी हरिज जी भी बता रहेते कोई संमान ग्रहन करना मैं थोड़ा उन विशे में दूरी रहा हूँ मैं अपने आपको एड़्जस नहीं कर पाता हूँ लेकिन पुरसकार जब लता दिदी जैसी बड़ी बहन के नाम से हो तो यह मेरे लिए उनके अपनत्व और मंगेशकर परिवार का मुझ पर जो हक है उसके कारण मेरा यहां आना एक प्रकार से मेरा दाइत्व बन जाता है और यह उस प्यार का प्रतीक है और जब आजिना जी का संदेश आया मैंने मेरे क्या कारकम है मैं कितना भीजी हूँ कुछ पोचा नहीं मैंने का भाया पहले हां कर दो मना करना मेरे लिए मुंकी नहीं नहीं जी मैं इस पुरसकार को सभी देश वालचों के लिए समर्पित करता हूँ जी तरह लता दीदी जन जन की थी उसी तरह उनके नाम से मुझे दिया गया है पुरसकार भी जन जन का है